जय हिंद साथियों, नमस्कार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। आप सभी साथियों का GK CLASSES में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। तो सभी साथी जल्दी से क्लास में जुड़ जाएंगे और अपने सभी साथियों को क्लास को शेयर कर देंगे, ठीक है। बहुत ही शानदार क्लास की शुरुआत होने वाला है और आपको मज़ा आ जाएगा, ऐसी क्लास है। तो सभी लोग क्लास से जल्दी से जल्दी जुड़ जाएं। साथियों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग LT grade, TGT, PGT, GIC lecturer तथा UGC-NET और अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए सामान्य अध्ययन की बहुत ही शानदार सेशन की शुरुआत कर चुके हैं। और हम लोग डेली सब्जेक्ट वाइज, अ, हर सब्जेक्ट के Most Important Question को डिस्कस करते हैं, है ना। कल की क्लास में हमने हिस्ट्री के क्वेश्चन को डिस्कस किया था और जियोग्राफी के क्वेश्चन को डिस्कस किया था। आज की इस क्लास में हम लोग ECONOMICS यानी अर्थशास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो आपके LT-GRADE, TGT, PGT और GIC lecturer तथा UGC-NET और अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप इस क्लास को मिस नहीं करेंगे, शुरू से लेकर अंत तक क्लास को देखेंगे और एक-एक प्रश्नों को अच्छे से देखेंगे और उनको प्रयास करेंगे, ठीक है। तो सभी लोग जल्दी से जल्दी क्लास से जुड़ जाएं, जितनी ज़्यादा संख्या आपकी होगी क्लास में उतना ही मज़ा आने वाला है, ठीक है। तो आप लोग साथियों से निवेदन है कि आप लोग क्लास को शेयर करते रहिए और जो साथी क्लास पे यानी जो चैनल पे नए हैं वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि न्यू और लेटेस्ट अपडेट आपको समय के अनुसार मिलता रहे। और क्लास अगर आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए, अपने साथियों में शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्लास आपको कैसा लगा, या फिर आप चैनल के बारे में या कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कीजिए, सारी क्लास की pdf फाइल आपको इसी चैनल पे प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। तो चलिए साथियों, आज की इस क्लास की शुरुआत करते हैं और आपके सामने पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे बैंकों का बैंक कहा जाता है? चार ऑप्शन है आपके सामने। ऑप्शन ए है आईसीआईसीआई बैंक को, ऑप्शन बी है एसबीआई बैंक को, ऑप्शन सी है पीएनबी बैंक को, या ऑप्शन डी है आरबीआई बैंक को। तो आपको बताना है कि इनमें से किस बैंक को बैंकों का बैंक कहा जाता है। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो साथियों, इस प्रश्न का सही जवाब है option number B, RBI bank, यानी भारतीय रिजर्व बैंक को बैंकों का बैंक कहा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कह रहा है कि समाजवाद की प्रमुख विशेषता क्या है?
ऑप्शन ए है उत्पादन स्रोत का निजी स्वामित्व होना, ऑप्शन बी है संपत्ति का उन्मूलन, ऑप्शन सी है सभी प्रकार के उत्पादन स्रोतों पर राज्य का स्वामित्व, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो समाजवाद की प्रमुख विशेषता क्या है आपको बताना है। ठीक है, एक बार मैं ऑप्शन फिर से पढ़ रहा हूँ। उत्पादन स्रोत का निजी स्वामित्व होना, संपत्ति का उन्मूलन, सभी प्रकार के उत्पादन स्रोतों पर राज्य का स्वामित्व, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बताइए समाजवाद की प्रमुख विशेषता क्या है। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, समाजवाद की प्रमुख विशेषता है सभी प्रकार के उत्पादन स्रोतों पर राज्य का स्वामित्व होना। ठीक है, आगे बढ़ें। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सरकार का राजस्व स्रोत नहीं था? निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सरकार का राजस्व स्रोत नहीं था? ऑप्शन ए है मनोरंजन कर, ऑप्शन बी है मालगुजारी कर, ऑप्शन सी है व्यय कर, ऑप्शन डी है आय कर। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कर राज्य सरकार का राजस्व स्रोत नहीं था। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही जवाब है, आयकर जो है ये राज्य सरकार का राजस्व स्रोत नहीं था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है कि संपत्ति बाजार में रियल इस्टेट किसे कहा जाता है? संपत्ति बाजार में रियल इस्टेट किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है भूमि एवं रिहायशी क्षेत्र, ऑप्शन बी है धन, ऑप्शन सी है मोटर गाड़ी, या ऑप्शन डी है चल संपत्ति। तो संपत्ति बाजार में रियल इस्टेट किसे कहा जाता है? बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो साथियों आइए देखते हैं इस प्रश्न का सही जवाब क्या है। तो ऑप्शन नंबर ए भूमि एवं रिहायशी क्षेत्र इसका सही जवाब है। संपत्ति बाजार में रियल इस्टेट का अर्थ होता है भूमि एवं रिहायशी क्षेत्र। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है, वर्ष 2010-11 में भारतीय अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र की सकल घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक प्रतिशत हिस्सेदारी थी? वर्ष 2010-11 में भारतीय अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र की सकल घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक प्रतिशत हिस्सेदारी थी? ऑप्शन ए है तृतीयक, ऑप्शन बी है द्वितीयक, ऑप्शन सी है प्राथमिक या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सर्वाधिक प्रतिशत की हिस्सेदारी किस क्षेत्र में थी? तृतीयक क्षेत्र में थी या द्वितीयक क्षेत्र में थी या प्राथमिक क्षेत्र में थी? आपको बताना है कि इनमें से किस क्षेत्र में सर्वाधिक प्रतिशत हिस्सेदारी थी। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर ए तृतीयक क्षेत्र में सकल घरेलू उत्पाद की सर्वाधिक प्रतिशत हिस्सेदारी थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है कि केंद्र सरकार की ओर से भारत में मुद्रा नोट जारी करने का अधिकार किसके पास है? केंद्र सरकार की ओर से भारत में मुद्रा नोट जारी करने का अधिकार किसके पास है? वित्त मंत्रालय, मुद्रा मंत्रालय, भारतीय रिजर्व बैंक या भारत के राष्ट्रपति। तो बताइए इनमें से किसके पास भारत में मुद्रा नोट जारी करने का अधिकार है? तो आइए देखते हैं इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर सी यानी भारतीय रिजर्व बैंक के पास केंद्र सरकार की ओर से भारत में मुद्रा नोट जारी करने का अधिकार है। आ गई बात समझ में? आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष कर नहीं है? ऑप्शन ए है आयकर, ऑप्शन बी है निगम कर, ऑप्शन सी है सेवा कर, ऑप्शन डी है संपत्ति कर। तो निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष कर नहीं है, आपको ये बताना है। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर सी सेवा कर जो है एक प्रत्यक्ष कर नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ें और अगला सवाल है आपके सामने, यानी अगला प्रश्न है आपके सामने, भारत सरकार स्तर पर 2013 में सर्वाधिक एकत्रित होने वाला कर है। भारत सरकार स्तर पर 2013 में सर्वाधिक एकत्रित होने वाला कर है आयकर, बिक्री कर, निगम कर, सेवा कर। बताइए क्या सही जवाब होगा? इनमें से कौन सा कर 2013 में सर्वाधिक एकत्रित होने वाला कर है? तो आइए देखते हैं इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर डी सेवा कर इस प्रश्न का सही जवाब होगा, यानी भारत सरकार स्तर पे 2013 में सर्वाधिक एकत्रित होने वाला कर जो है वो सेवा कर था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है कि संघ के बजट में सबसे बड़ा राजस्व व्यय है। संघ के बजट में सबसे बड़ा राजस्व व्यय है। ऑप्शन ए है ब्याज भुगतान आयोग चुकौती प्रीमियम, ऑप्शन बी है रक्षा सेवा, ऑप्शन सी है सब्सिडी, ऑप्शन डी है शिक्षा। तो इनमें से बताइए कि संघ के बजट में सबसे बड़ा राजस्व व्यय कौन सा है?
तो आइए देखते हैं इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए, ब्याज भुगतान एवं चुकौती प्रीमियम जो है ये संघ के बजट में सबसे बड़ा राजस्व व्यय है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न जो है, अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि कितने रुपए के नोट पर सांची स्तूप का चित्र मुद्रित किया गया है? कितने रुपए के नोट पर सांची स्तूप का चित्र मुद्रित किया गया है? दो हजार रुपये के नोट पर, ऑप्शन बी पाँच सौ रुपये के नोट पर, ऑप्शन सी दो सौ रुपये के नोट पर, ऑप्शन डी ये सभी। आपको बताना है कि इनमें से कितने रुपए के नोट पर सांची स्तूप का चित्र मुद्रित किया गया है। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर सी यानी दो सौ रुपये के नोट पर सांची स्तूप का चित्र मुद्रित किया गया है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है कि किस विश्व संस्था को विश्व बैंक की मृदु ऋण खिड़की के रूप में माना जाता है? किस विश्व संस्था को विश्व बैंक की मृदु ऋण खिड़की के रूप में माना जाता है? ऑप्शन ए है आईएफसी, ऑप्शन बी है एशियन बैंक, ऑप्शन सी है आईएमएफ, ऑप्शन डी है आईसीए। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा option number C IMF. IMF को आईएमएफ को विश्व संस्था को विश्व बैंक की मृदु ऋण खिड़की के रूप में माना जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष में किया गया? ऑप्शन ए है 1935, ऑप्शन बी है 1947, ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनहत्तर, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ उनचास। तो आपको बताना है कि रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष में किया गया। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ उनपचास को रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर स्थित केंद्रीय कार्यालय में बैठते हैं। प्रश्न कह रहा है कि भारतीय रिजर्व के जो गवर्नर होते हैं वो किस केंद्रीय कार्यालय में बैठते हैं, यानी कहाँ पे बैठते हैं वो? कोलकाता, चेन्नई, बम्बई या नई दिल्ली। तो बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा।
तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मुंबई। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भारतीय रिजर्व बैंक का जो मुख्यालय है वो आपके मुंबई में है, तो इसके जो गवर्नर होंगे वो मुंबई में ही बैठेंगे, उन ठीक है, उनका जो कार्यालय होगा वो मुंबई में होगा। तो भारतीय रिजर्व बैंक के जो गवर्नर होते हैं वो मुंबई में बैठते हैं, ठीक है। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न आपसे कह रहा है कि देश में उड़ान स्कीम कब से लागू हुई? देश में उड़ान स्कीम कब से लागू हुई? ऑप्शन ए है 2012 को, ऑप्शन बी है 2016 को, ऑप्शन सी है 2014 को और ऑप्शन डी है 2015। तो आपको बताना है कि देश में उड़ान स्कीम जो है वो कब लागू किया गया। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर सी यानी 2014 को उड़ान स्कीम जो है वो देश में लागू किया गया, ठीक है। तो ये अगर प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि उड़ान स्कीम कब लागू किया गया तो आप याद रखेंगे कि 2014 को उड़ान स्कीम जो है वो लागू किया गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है कि इनमें से किस क्षेत्र में अधिकांश भारतीय नियोजित है? इनमें से किस क्षेत्र में अधिकांश भारतीय नियोजित है? कृषि, औद्योगिक उत्पादन, सेवाएं और व्यावसायिक। तो आपको बताना कि इनमें से किस क्षेत्र में अधिकांश भारतीय जो है वो नियोजित है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, आइए देखते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए कृषि जो है इस प्रश्न का सही जवाब होगा और बिल्कुल सही बात है। हमारे देश की जो 70% जनसंख्या है, है ना, मतलब जो 70% व्यावसायिक हैं वो आपके कृषि पर ही निर्भर है, ठीक है। औद्योगिक उत्पादन में इतना नहीं है, सेवाओं में भी इतना नहीं है, व्यावसायिक में भी इतने नहीं है, लेकिन कृषि जो है इस पे 70% आबादी जो है वो कृषि पर ही निर्भर है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए कृषि, ठीक है। तो साथियों आज की इस क्लास में हमने अर्थशास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस किया है और ये सभी प्रश्न आपके LT grade, TGT, PGT, GIC lecturer, UGC NET, इसके अलावा अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप डेली ECONOMICS की इस क्लास को अटेंड करेंगे। ये क्लास आपकी डेली जो है 11 बजे सुबह होगी मॉर्निंग में और बहुत ही शानदार क्लास होगी। आपको इस क्लास को अटेंड करना ही है, है ना। अगर आप परीक्षा में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो आप इस क्लास को डेली अटेंड करेंगे, ठीक है। तो आ गई बात समझ में। तो आज की इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आप सभी साथियों से पुनः निवेदन है कि जो भी साथी चैनल पे नए हों वो चैनल को सब्सक्राइब करें और क्लास अगर आपको पसंद आती है तो क्लास को ज़रूर लाइक करें, अपने सभी साथियों में शेयर करें। Thank you, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।